लोकसभा जीतने के बाद प्रधानमंत्री MODI ने देश की जनता से कहा था, सबका साथ सबका विकास प्लस सबका विश्वास। लेकिन क्या सच में ऐसा हो रहा है या होता दिख रहा है? जहां एक तरफ यूपी के सीएम YOGI आदित्यनाथ ने कहा कि यूपी को अपराध मुक्त बनाया है, लेकिन सच्चाई इससे उलट है। आए दिन लोगों की हत्याओं को खुलेआम अंजाम दिया जा रहा है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव 2019 का चुनाव परिणाम आने के बाद उत्तर प्रदेश में राजनीतिक हत्याओं का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा। उत्तर प्रदेश के जौनपुर में समाजवादी पार्टी के नेता लालजी यादव और ग्रेटर नोएडा में रामटेक कटारिया की शुक्रवार 31 मई को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। यादव सेना के प्रदेश अध्यक्ष रणधीर यादव ने ट्वीट करके कल जानकारी दी कि आजमगढ़ में भी एक ग्राम प्रधान धर्मेंद्र यादव की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। इस बारे में हालांकि मीडिया में कहीं कोई कवरेज नहीं दिखाया गया है। यादव का दावा है कि यूपी और बिहार मिलाकर बीते 8 दिनों में 28 यादवों की हत्या की गई है। जौनपुर और दादरी के हत्याकांड पर हालांकि समाजवादी पार्टी ने ट्वीट किया है। शुक्रवार को जौनपुर के सराय ख्वाजा थाना क्षेत्र में सपा नेता लालजी यादव को कुछ बदमाशों ने गोली मार दी। जौनपुर के पुलिस अध्यक्ष आशीष तिवारी के अनुसार सुबह 9:30 बजे के आसपास लालजी यादव एक स्कूल के पास गांव में एक वकील से मिलने गए थे, जहां मोटरसाइकिल सवार 3-4 अज्ञात हमलावरों ने उन्हें गोली मार दी। पुलिस ने अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ हत्या का मामला भी दर्ज कराया है। इस घटना की जांच शुरू कर दी है। घटना के बाद समाजवादी पार्टी के कुछ नेताओं ने एसपी और डीएम से मुलाकात की और उन्होंने उस मामले में फौरन कार्रवाई का आश्वासन दिया है। मौके पर पहुंचे पूर्व राज्य मंत्री शैलेंद्र यादव ललई ने अमेठी में पूर्व प्रधान की मौत के कंधा देने पहुंची कैबिनेट मंत्री स्मृति ईरानी से मांग करते हुए कहा कि वो जौनपुर में आकर मृतक लालजी यादव को कंधा दे या फिर इस देश में धर्म और जाति के आधार पर राजनीतिक ही चलती रहेगी। उन्होंने आरोप लगाया कि इस हत्याकांड के तार शासन से जुड़े हैं, जिसमें पुलिस व जिला प्रशासन मदद कर रही है। वहीं ग्रेटर नोएडा के थाना दादरी क्षेत्र में गढ़ी गांव में रहने वाले समाजवादी पार्टी के नेता रामटेक कटारिया पर उनके गांव में मोटरसाइकिल व कार में सवार होकर आए अज्ञात बदमाशों ने अंधाधुंध गोलियां चलाई। गोली लगने से वो गंभीर रूप से घायल हो गए। उन्हें गाजियाबाद के यशोदा अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां पर डॉक्टर ने उन्हें मृत घोषित कर दिया है। विनीत जायसवाल पुलिस अध्यक्ष गौतम बुद्ध नगर के अनुसार हत्या के पीछे राजनीतिक मकसद के अब तक कोई सबूत नहीं मिले। उनके अनुसार अभी तक मिली जानकारी के मुताबिक इस हत्या के पीछे पारिवारिक कलह है। दोनों हत्याकांड पर सपा नेता अमीक जमई ने ट्वीट कर लिखा, आज दिन में जौनपुर के बाद समाजवादी पार्टी के दूसरे नेता की दादरी में हत्या कर दी गई है।
उन्होंने दादरी में समाजवादी पार्टी विधानसभा क्षेत्र अध्यक्ष रामटेक कटारिया को दिन दहाड़े गोली मारी गई। जश्न में मस्त सीएम ऑफिस यूपी कानून व्यवस्था पर भी ध्यान दीजिए। इस वर्ष 4 जनवरी को दादरी में वार्ड नंबर 19 के सभासद के भाई रमेश कार समेत लापता हो गए थे। बाद में रमेश का शव अलीगढ़ में रेलवे लाइन पर मिला था। पुलिस ने रमेश को अज्ञात में अंतिम संस्कार भी करा दिया गया था, लेकिन 14 जनवरी को परिजनों ने रमेश के कपड़ों से शव की पहचान की थी। 21 जनवरी को रमेश के परिजनों ने इस मामले में रामटेक कटारिया समेत 5 लोगों को नामजद करते हुए एक अज्ञात के खिलाफ हत्या का मामला भी दर्ज कराया था। यादव ने सेना के अध्यक्ष रणधीर यादव की माने तो भाजपा की चुनावी जीत के बाद बीते 8 दिनों में यादव समुदाय के कुल 28 लोगों की यूपी और बिहार में हो चुकी है। अपने ट्वीट में यादव ने ये सूची जारी करते हुए 2 जून को विरोध प्रदर्शन का आह्वान किया। इससे पहले गाजीपुर में एक अन्य सपा नेता विजय यादव की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी और बिजनौर में बसपा नेता हाजी एहसान के भतीजे की गोली मारकर भी हत्या कर दी गई थी। दोनों ही मामले मीडिया में काफी चर्चित हुए थे। Bureau report, national Dastak.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।